हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी को पता है, यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए हमने परिणाम बैच शुरू किया है। इस बैच के अंतर्गत प्यारे बच्चों, हम यूपी पुलिस का सिलेबस बहुत अच्छे से कंप्लीट करने वाले हैं। काफ़ी बच्चे परेशान हैं, सर सिलेबस कब तक कंप्लीट होगा? बच्चे, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, आपका सिलेबस यूपी पुलिस के एग्जाम से एक महीना पहले बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। एक महीना मैं आपको रिवीजन के लिए दे दूंगा। जो प्यारे बच्चों, मैं परिणाम बैच के अंतर्गत सिलेबस कंप्लीट कराने वाला हूं, जो बच्चे सिलेबस को अच्छे से कंप्लीट करके जाएगा, परिणाम बैच के अंतर्गत होने वाली एक एक क्लास को अच्छे से देखा होगा, वादा करता हूं। और जो एक महीना मैं आपको देने वाला हूं, बाद में सिलेबस कंप्लीट होने के बाद रिवीजन अगर आप अच्छे से करके जाओगे तो वादा करता हूं आप 120 प्लस क्वेश्चन करके आएंगे। ठीक है, कितने 120 प्लस क्वेश्चन करके आएंगे, बस विश्वास रखिए। जब आप पेपर देकर आएंगे तो खुद कमेंट करेंगे, सर हमारे इतने क्वेश्चन सही हुए हैं, पर आपने ईमानदारी से तैयारी की हो और मेहनत करी हो प्यारे बच्चों, तभी ये संभव हो पाएगा। क्लियर है? अब बच्चे परेशान हैं, सर मैथ्स की वीडियो नहीं आ रही है, सर जीके की वीडियो नहीं आ रही है, सर हिंदी की वीडियो नहीं आ रही है। तो प्यारे बच्चों, मेरा जो टारगेट है वो क्या है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मेरी कोशिश है कि मैं रीजनिंग और हिंदी, ठीक है, रीजनिंग और हिंदी को कंप्लीट कर दूँ यूपी पुलिस के फॉर्म आने से पहले पहले। ठीक है, अगर हमारी ये दोनों चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं तो हमारा सत्तर परसेंट प्यारे बच्चों सिलेक्शन यहीं हो जाता है। कितना? सत्तर परसेंट सिलेक्शन हमारा यहीं हो जाता है। क्योंकि प्यारे बच्चों, ये दोनों सब्जेक्ट जो है ना, इन दोनों सब्जेक्ट को जो स्ट्रॉन्ग कर लेगा ना, क्योंकि इनमें हम हिंदी में फुल में से फुल मार्क्स ला सकते हैं और रीजनिंग में भी हम फुल मार्क्स ला सकते हैं। एक दो क्वेश्चन गलत हो जाए वो अलग बात है, पर अगर हम कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे तो फुल में से फुल मार्क्स रीजनिंग में लाए जा सकते हैं। ठीक है, हम कोशिश करेंगे कि इनमें दोनों में हमारे नंबर ना कटें। ठीक है, अगर हम इनमें अच्छा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो सबसे ज़्यादा मार्क्स की जो प्यारे बच्चों पूछी जाती है यूपी पुलिस में, वो रीजनिंग पूछी जाती है। इसलिए मेरी कोशिश है रीजनिंग में, क्योंकि बड़ा सिलेबस है इसका, तो मेरी कोशिश है सबसे पहले इसको ही कंप्लीट कर दूं और इसके साथ हिंदी को कंप्लीट कर देता हूं। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर मैथ्स करा दीजिए, तो बच्चे मैं आपको बता देता हूं, मैथ्स मैंने एसएससी जीडी के टाइम पर दस चैप्टर आपको करा दिए थे। ठीक है, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। आपको क्या करना है, प्लेलिस्ट में वो दस के दस चैप्टर हैं, उनको जाकर अच्छे से पढ़ लीजिए। अगर आपका मैथ्स बिल्कुल जीरो है तब, ठीक है, उन दस के दस चैप्टर को अच्छे से पढ़ लीजिए। परिणाम बैच के अंतर्गत भी मैं आपको उन चैप्टरों को कराने वाला हूं, पर क्या होगा, जब आप उन चैप्टर को अच्छे से पढ़ लेंगे तो जब मैं परिणाम बैच के अंतर्गत कराऊंगा तो आपका रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगा और आप बहुत आसानी से वहां पे क्वेश्चन बना पाएंगे। ठीक है, तो आपको इतना परेशान नहीं होना है। एग्जाम टाइम पे मैं एक एक वीडियो में आपका मैथ्स का एक एक चैप्टर कंप्लीट कर दूंगा। बस आपको विश्वास बनाए रखना है और सपोर्ट करना है अच्छे तरीके से। ठीक है, जब आप सपोर्ट करेंगे तभी ये संभव हो पाएगा। क्लियर है?
तो आपको इस तरीके से बिल्कुल परेशान नहीं होना। कुछ बच्चे जीके के लिए बहुत ज़्यादा परेशान हैं, जीके मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, जहाँ से आप यहाँ पढ़ रहे हैं, कोई भी बुक पढ़ रहे हैं, बस इतना पढ़ते रहिए, ठीक है। मैं करा दूंगा आपको 20 से 25 क्वेश्चन के बीच में आपको पूछा दूंगा जीके में, आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना, मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, जहाँ से पढ़ रहे हो अगर आपको लगता है वहीं से पढ़ते रहिए। बस जितनी क्लासें मैं परिणाम बैच के अंतर्गत कराऊँ इनको करके ज़रूर चले आना, ठीक है। और जहाँ से आपका मन है वहाँ से पढ़ लीजिए, पर मेरा जो आपका परिणाम बैच के अंदर सिलेबस करा रहा हूँ उसके नोट्स आपके अलग बने होने चाहिए। जब आप एग्जाम देकर आएंगे तब बताना सर कितने क्वेश्चन यहाँ से फंसे थे, ठीक है प्यारे बच्चों। तो रीजनिंग में हम अपने तीन चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट कर चुके हैं। आज चौथा चैप्टर शुरू करने के लिए जा रहे हैं, क्रम परीक्षण। कोशिश करूंगा एक ही वीडियो में कंप्लीट कर दूं, अगर नहीं हो पाएगा प्यारे बच्चों तो दो वीडियो में तो कंप्लीट कर ही दूंगा, ठीक है। पर मेरी कोशिश रहती है कि कम से कम वीडियो में चैप्टर को ख़त्म कर दूं, चाहे वीडियो की लेंथ थोड़ी ज़्यादा हो जाए। क्लियर है? तो शुरू करते हैं प्यारे बच्चों क्रम परीक्षण। इंपॉर्टेंट चैप्टर, यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। पहले इसको थोड़ा समझेंगे, फिर हम क्वेश्चन देखने वाले हैं यहाँ से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। सबसे पहले प्यारे बच्चों ये क्या है, एक पंक्ति है। के क्या है, एक पंक्ति है, ठीक है। इस पंक्ति में अगर मैं बायां सिरा पूछूं तो आप बता देंगे बहुत आसानी से। अगर आप पढ़ रहे हैं इस टाइम, अगर आपके पास पेन है, ठीक है, तो आप देख रहे हो आपका बायां हाथ किधर है और दायां हाथ किधर है, ठीक है। जिधर आपका बायां हाथ है वो बायां सिरा हो जाएगा। बाबू ये कौन सा सिरा हो गया, बायां। ये सिरा पूछूं तो आप कहेंगे सर ये सिरा हो गया दायां। बताओ दाएं और बाएं में तो किसी को दिक्कत नहीं है। आप कहेंगे सर ये तो हम पहले भी सीख चुके हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है इतनी बात? अब मैं कह देता हूं प्यारे बच्चों, दाएं बाएं की जगह वो कौन से वर्ड यूज कर लेता है, कौन से वर्ड, कौन से वर्ड यूज करता है, प्रारंभ। किसी व्यक्ति का प्रारंभ से स्थान, तो प्रारंभ का मतलब भी प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, बायां, और अंत से स्थान दे दे तो अंत का मतलब क्या हो जाएगा, दायां, ठीक है। अंत का मतलब क्या हो जाएगा, दायां। बताओ किसी बच्चे को कोई दिक्कत यहाँ पे? आप कहेंगे सर यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है। अब वो इसकी जगह और क्या दे सकता है, वो यहाँ पर यूज कर सकता है ऊपर। किसी व्यक्ति का राम या कोई भी लड़का दे सकता है, श्याम, किसी का भी ऊपर से स्थान दे दे और नीचे से पूछ ले, ठीक है, ठीक है, ये नीचे से पूछ ले या फिर, ठीक है, ऊपर, ये सबकी क्या है, एक ही बात है, सबका क्या है, एक ही मतलब है। बायां दे दे या प्रारंभ दे दे या ऊपर दे दे, क्लियर है। दायां दे दे, अंत दे दे या नीचे दे दे, क्लियर है या नहीं? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है, यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। अब प्यारे बच्चे समझेंगे, कोई पंक्ति है, कोई एक पंक्ति है, इसमें एक व्यक्ति है राम, ठीक है, कौन है? राम का स्थान बाएं से दिया है बारहवां और राम का स्थान दाएं से दिया है बारहवां, ठीक है। राम का स्थान बाएं से दिया है बारहवां और राम का ही स्थान दाएं से भी दिया है बारहवां। तो पूछा गया है इस पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं। तो पूछा गया है इस पंक्ति में कुल कितने विद्यार्थी हैं। प्यारे बच्चों, जब भी एक ही व्यक्ति का दोनों तरफ से स्थान दिया हो, एक ही व्यक्ति का दोनों तरफ से स्थान दिया हो और मुझे कुल निकालना हो, मुझे क्या निकालना हो, टोटल निकालना हो, तो एक फॉर्मूला यूज करेंगे हम, T is equal to L plus R minus K one. T बराबर L plus R minus K one. यहाँ T क्या है? टोटल मतलब कुल। L क्या है? लेफ्ट मतलब बायां। R क्या है? राइट मतलब दायां, ठीक है, और माइनस के वन। क्लियर है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। जब एक ही व्यक्ति का दोनों तरफ से स्थान दिया हो तब इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे यहां समझिए। टी कितना प्यारे बच्चों बताना है कुल। राम का स्थान बाएं से कितना दिया है लेफ्ट से, आप कहेंगे सर बारह, और राइट से कितना दिया है, आप कहेंगे सर बारह माइनस के एक। तो बारह और बारह कितने हो गए, आप कहेंगे सर चौबीस माइनस एक कितना हो जाएगा तेईस। तो इस पंक्ति में अगर कुल पूछा जाए तो कितने हो जाएंगे, तेईस हो जाएंगे प्यारे बच्चों। कितने हो गए, तेईस हो गए। बताओ किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है। अब वो ऐसा भी तो कर सकता था, अब वो ऐसा भी तो कर सकता है, ठीक है। जैसे ये पंक्ति है, इसमें आप टोटल व्यक्ति वो दे दे, टोटल दे दे, वो इसमें क्या दे दे, कुल दे दे। क्लियर? मान लो कुल दे दिया उसने तेईस। एक पंक्ति है जिसमें कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, तेईस है। राम का स्थान बाएं से, राम का स्थान बाएं से बारहवां है, राम का स्थान बाएं से बारहवां है, तो राम का स्थान दाएं से क्या होगा, तो राम का स्थान दाएं से क्या होगा। एक ही व्यक्ति की बात चल रही है, केवल राम राम की, अभी ध्यान रखना कौन है, केवल राम है। तो एक ही व्यक्ति की बात चले तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, आप कहेंगे सर टी बराबर L plus R minus K one, ठीक है। आपके कुल दिया है कितना है, तेईस है। टी का मान आपके दिया है तेईस है बराबर, लेफ्ट से इसका स्थान दिया है बारह ठीक है, राइट से इसका पूछा गया है माइनस के वन, कोई दिक्कत नहीं है। इतना सॉल्यूशन तो आप कर सकते हैं, इतनी कैलकुलेशन तो फोर्थ फिफ्थ क्लास के बच्चे को भी आती है। ठीक है, इधर क्या है, तेईस बराबर बारह में से एक माइनस करेंगे कितना बचेगा, ग्यारह प्लस आर. आर मुझे निकालना है तो कितना हो जाएगा, तेईस माइनस के ग्यारह, आर बराबर कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा आप देखते ही बता देंगे सर ये हो जाएगा बारह। कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। निकाल दिया या नहीं, दाएं से स्थान निकाल दिया, आप कहेंगे सर बिल्कुल निकाल दिया। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है, आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है। क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अब क्वेश्चन देख लेते हैं किस तरीके से पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, कमल एक पंक्ति में बाएं छोर से तेरहवां तथा दाएं छोर से चौदहवां है, पंक्ति में कुल कितने लोग हैं? कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, देखते ही आप बना सकते हैं। कमल एक पंक्ति में बाएं छोर से, बाएं मतलब लेफ्ट से उसका स्थान दिया है क्या है तेरह, और दाएं से राइट से उसका स्थान दिया है फोर्टीन। ठीक है, तो पंक्ति में कुल पूछा गया है, तो एक ही व्यक्ति की बात चल रही है ना, केवल कमल की। कमल का दोनों तरफ से स्थान दिया है और टोटल पूछा गया है। तो कौन सा फॉर्मूला होता है, T is equal to L plus R minus के वन। टी बराबर तेरह प्लस राइट से कितना फोर्टीन माइनस के वन, इतने को तो सोल्व कर सकते हो, कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर ये बचेगा छब्बीस। कितना बचेगा, छब्बीस। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ तक किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, बिल्कुल आसान चैप्टर है, बहुत अच्छे से मैं समझाने का प्रयास करूंगा कि आपको कहीं भी कोई दिक्कत ना हो। गोरी लड़कियों की एक पंक्ति में दोनों छोर से ग्यारहवें स्थान पर है। जो लड़की है गोरी, वो क्या है, एक पंक्ति में दोनों छोर से, उस लड़की का स्थान, ये कोई पंक्ति है प्यारे बच्चे, ये कोई पंक्ति है, ठीक है, ये क्या है, एक पंक्ति है। गोरी लड़कियों की एक पंक्ति में दोनों छोर से, मतलब इधर से भी और इधर से भी, दोनों से क्या है, ग्यारहवें स्थान पर है। कौन से स्थान पर है, ग्यारहवें स्थान पर है। तो उस पंक्ति में कितनी लड़कियां हैं, कुछ भी नहीं है।
केवल गोरी गोरी है ना, आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है। टी बराबर L plus R minus के वन, टी बराबर लेफ्ट से भी ग्यारह, राइट से भी ग्यारह, माइनस वन, टी बराबर ट्वेंटी वन। इतना तो सोल्व कर सकते हो, बिल्कुल करना पड़ेगा, इतना भी नहीं करोगे तो सिलेक्शन को भूल जाओ, ठीक है। इतना तो सभी बच्चों को आता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, यदि एक पंक्ति में संतोष का आरंभ से, आरंभ बोल दे प्रारंभ से, ठीक है, प्रारंभ से सोलहवां स्थान है तथा अंत से दसवां स्थान है, उस पंक्ति में कितने लोग बैठे हैं? कुछ भी नहीं है, इसको क्या बोल दूं मैं, प्रारंभ का मतलब क्या बोल दूं, लेफ्ट बोल दूं, कोई दिक्कत तो ना है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अंत को राइट बोल दूं, कोई दिक्कत तो ना है, आप कहें सर कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर क्या है, केवल एक व्यक्ति संतोष की बात चल रही है या नहीं, कभी ऐसा उसमें मत लगा देना, कभी ऐसा दिया यदि एक पंक्ति में संतोष का प्रारंभ से सोलहवां तथा अजय दूसरा व्यक्ति दे दे तथा अजय का अंत से दसवां स्थान है, तो इस फॉर्मूले का मत लगा देना, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। एक ही व्यक्ति की बात चलनी चाहिए, जैसे इसमें केवल संतोष की बात हो रही है। यदि एक पंक्ति में संतोष का प्रारंभ से सोलहवां स्थान तथा अंत से दसवां स्थान है, जो संतोष है उसका प्रारंभ से तो सोलहवां स्थान है तथा अंत से दसवां स्थान है, तो उस पंक्ति में कितने लोग बैठे हैं ये हमसे पूछा गया है। तो मैंने बताया एक ही फॉर्मूला, टी बराबर L plus R minus के वन, टी बराबर, मैंने बोला इसको प्रारंभ को एल बोल देंगे और अंत को राइट बोल देंगे, ठीक है। कितना, सोलह प्लस दस माइनस के एक, टोटल अगर इसको सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस। कितना आ जाएगा बाबू, पच्चीस। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी इजी है। रमन कक्षा दस का विद्यार्थी है, रमन कक्षा दस का विद्यार्थी है, वह अपनी कक्षा में ऊपर से सोलहवें और नीचे से उनचासवें स्थान पर है। इस तरीके से परेशान मत होने लगा तो सर ऊपर से ये नीचे से ये, ज़्यादा परेशान नहीं होना आपको, एक ही तरीका मैंने बता दिया है, ठीक है। क्या बोला है, ऊपर से सोलहवें, तो इसको ऊपर का मतलब लेफ्ट बोल दो, ठीक है, नीचे से मतलब राइट बोल दो, क्लियर है। कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं, कुल विद्यार्थियों की संख्या बतानी है। किसकी, रमन की बात चल रही है ना, रमन का दिया है ना दोनों तरफ से स्थान, बिल्कुल रमन का दिया है। तो टी बराबर L plus R minus के वन, टी बराबर एल हो गया सोलह प्लस फोर्टी नाइन माइनस के वन। जब हम इसको सोल्व करेंगे प्यारे बच्चे ये कितना हो गया, कितना हो जाएगा ये, आप कहेंगे सर ये हो गया नौ छः पंद्रह पैंसठ हो गया, एक माइनस करेंगे कितना हो जाएगा, आप कहेंगे सर चौंसठ हो जाएगा, sixty four. Option number A हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, इसमें क्या बोला गया है, बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, बस इसमें कारों की बात की गई है। कारों की एक पंक्ति में लाल कार बाएं से चौदहवीं तथा दाएं से तेईसवीं है, पंक्ति में कितनी कारें हैं। अब वो लेफ्ट से कितना दिया है फोर्टीन और राइट से कितना दिया है ट्वेंटी थ्री। क्लियर है? तो पंक्ति में कितनी कारें हैं, तो T बराबर L plus R minus के वन, T बराबर फोर्टीन प्लस ट्वेंटी थ्री माइनस के वन, तो कितना आ जाएगा, सॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल कर देंगे। कितना हो गया सैंतीस माइनस एक कितना हो जाएगा छत्तीस, कितना हो जाएगा छत्तीस। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफी आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, अड़तीस छात्रों की एक कक्षा में, कितने छात्रों की कक्षा है, अड़तीस छात्रों की। आपके टोटल दे रखा है, आपके टोटल क्या है दिया हुआ है कि टोटल हमारा कितना है अड़तीस है। क्लियर है? अड़तीस छात्रों की एक कक्षा में विजय का क्रम ऊपर से, ऊपर का मतलब मैं बता चुका हूं, लेफ्ट से कितना मानेंगे अठारह, उसका क्रम नीचे से बताना है, मतलब राइट तुम बता दो वो क्या हो जाएगा नीचे से। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। कौन सा फॉर्मूला, टी बराबर L plus R minus के वन। क्लियर? केवल एक ही व्यक्ति की बात चल रही है, टोटल दिए हैं, विजय का क्रम ऊपर से दिया है, नीचे से उसका क्रम पूछा गया है। क्लियर? आसान है। टी कितना है अड़तीस है, एल कितना है, एल कितना है आप कहेंगे सर अठारह है, प्लस आर बताना है माइनस के वन। ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। अब हम इसको सोल्व कर सकते हैं। बताओ कोई बच्चा ऐसा तो नहीं है जिससे सोल्व ना हो। अड़तीस, अठारह में से एक माइनस करूंगा कितना हो जाएगा सत्रह प्लस आर, अब आर मुझे निकालना है तो ये इधर आके माइनस हो जाएगा, अड़तीस माइनस सत्रह कितना बच जाएगा? आप कहेंगे सर इक्कीस, कितना बच जाएगा? इक्कीस, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इतना मुझे एक एक लाइन के क्वेश्चन होते हैं, इतनी प्रैक्टिस करके जाना कि पेन उठाना ना पड़े, तभी आप सिलेक्शन ले पाएंगे, ठीक है। ये तो मुझे समझाने के लिए आपको इतना कुछ करना पड़ता है, एक बार जब समझ जाओ, इतनी प्रैक्टिस ऐसे क्वेश्चन की कर लेना कि पेन उठाना ना पड़े प्यारे बच्चे। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। चालीस विद्यार्थियों की कक्षा है, कितने? चालीस विद्यार्थियों की आपका टोटल दिया है कितना? चालीस है टोटल, ठीक है। एक कक्षा में शंकर का क्रम नीचे से, शंकर का क्रम नीचे से दिया है, उसका क्रम ऊपर से पूछा गया है। नीचे का मतलब किधर से दिया है? राइट से दिया है, कितना? उन्नीस। क्लियर है? उसका क्रम ऊपर से पूछा गया है, लेफ्ट मतलब। क्लियर है इतनी बात? किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है, आसान है। अब इसको सोल्व करेंगे तो t बराबर होता है L plus R minus के वन, T बराबर L plus R minus के वन। टोटल कितना है? चालीस, ठीक है। L कितना है? आप कहेंगे सर बताना है L तो, प्लस R कितना है? उन्नीस है, माइनस के वन। सोल्व कर सकते हो या नहीं? कितना बचेगा ये? अठारह। इस अठारह को चालीस में से माइनस कर देंगे तो L कितना आ जाएगा? बताओ कितना आ जाएगा? आप देखते ही कहेंगे सर बाईस आ जाएगा। कितना? बाईस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताओ किसी बच्चे को कोई दिक्कत, यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है? आसान क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हो, ठीक है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है? बस क्वेश्चन की लैंग्वेज समझने का प्रयास किया करो। जिस दिन आप क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना सीख गए तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इजी होते हैं। जैसे इस क्वेश्चन में बोला है, एक पंक्ति में राम बाएं से सोलहवें वह दाएं से पंद्रहवें स्थान पर है। कोई पंक्ति है, ये कोई पंक्ति है, ठीक है। इस पंक्ति में राम बाएं से दिया है बाबू इसका सोलहवां स्थान, क्लियर, और दाएं से दिया है इसका पंद्रहवां स्थान, कोई दिक्कत नहीं है।
कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएं कि कुल पचास व्यक्ति हो जाएं। बहुत पहले मैं निकाल लूँ इस पंक्ति में कितने व्यक्ति हैं, पहले मैं निकाल लूँ इस पंक्ति में कितने व्यक्ति हैं। तो एक ही व्यक्ति का राम का दोनों तरफ से स्थान दिया है, तो मैं टोटल निकाल सकता हूँ इस पंक्ति में। आप कहेंगे सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। टी बराबर एल प्लस आर माइनस के वन, टी बराबर सोलह प्लस पंद्रह माइनस के एक, कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा? आप कहेंगे सर ये आ जाएगा तीस। टोटल इस पंक्ति में कितने आ गए, तीस। उसने पूछा क्या है, उसने कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएं कि कुल पचास व्यक्ति हो जाएं। तो इसमें कितने और शामिल करूं? आप कहेंगे सर इसमें बीस और शामिल करेंगे तभी तो पचास होंगे। इस पंक्ति में कितने और शामिल करने हैं, बीस। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी आसान क्वेश्चन था, बस थोड़ी सी लैंग्वेज को समझना था। क्लियर? आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन को। बिल्कुल इसी तरीके का क्वेश्चन है। मेरी पूरी कोशिश होती है कि एक ही टाइप के दो से तीन क्वेश्चन करा दूं जिससे बच्चे को क्लियर हो जाए। जैसे इस क्वेश्चन को पढ़िए, अरुण को यह पता चलता है कि लड़कों की एक पंक्ति में वह दाईं तरफ से बारहवां तथा बाईं तरफ से चौथा है। कोई पंक्ति है लड़कों की, ठीक है। अरुण को क्या पता चलता है कि एक पंक्ति में दाईं तरफ से बारहवां है, इधर से दाईं तरफ से क्या है, बारहवां है, और बाईं तरफ से इधर से क्या है, चौथा है। क्लियर? उस पंक्ति में कितने लड़कों को शामिल किया जाए कि उनकी संख्या अट्ठाईस हो जाए। पहले तो मैं पंक्ति में देख तो लूँ कितने हैं, तभी तो बताऊंगा कितने ऐड करने हैं। पहले पंक्ति में मैं देख लेता हूँ, तो एक ही व्यक्ति का अरुण का दोनों तरफ से स्थान दिया है, तो टी बराबर होता है एल प्लस आर माइनस के वन, टी बराबर चार प्लस बारह माइनस के वन। क्लियर है? कितना हो गया ये, पंद्रह हो गया। कितना हो गया इस पंक्ति में, पंद्रह है। वो कह रहा कितने और शामिल करें इस पंक्ति में, कितने और शामिल करें जिससे कितनी हो जाए उनकी संख्या अट्ठाईस हो जाए। तो आप कहेंगे सर तेरह और ऐड कर दो। कितना ऐड कर दो, तेरह और ऐड कर दो, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कितने और ऐड करने हैं इसमें, आप कहेंगे सर तेरह, तभी तो अट्ठाईस होगी संख्या। बिल्कुल ठीक है, किसी बच्चे को यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, आसान क्वेश्चन है ये भी, समझने का प्रयास करेंगे।
किसी कक्षा की परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच, किसी कक्षा की परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच, उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच क्या बोला है? उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच विनय का क्रमांक ऊपर से तेरहवां और नीचे से छब्बीसवां है। उत्तीर्ण विद्यार्थियों की, ये कोई उत्तीर्ण विद्यार्थियों की मैं बना लेता हूँ, ठीक है। ये क्या है? किसी कक्षा की परीक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच, इस पंक्ति में क्या है? उत्तीर्ण विद्यार्थी हैं, इनके बीच विनय का क्रमांक ऊपर से तेरहवां और नीचे से छब्बीसवां है। ऊपर का मतलब बाएं से क्या है उसका? तेरहवां, ठीक है, बाएं से क्या है? तेरहवां, और बाबू नीचे से क्या है उसका? क्या है? छब्बीसवां। बताओ यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत किसी बच्चे को यहाँ तक नहीं है। क्या बोला गया है? ये कोई, ठीक है, ये कोई पंक्ति बना लेता हूँ मैं उत्तीर्ण विद्यार्थियों की। इसमें उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच, इसमें जो उत्तीर्ण विद्यार्थी हैं उनके बीच विनय का क्रमांक ऊपर से क्या है? तेरहवां। ऊपर का मतलब बाएं से क्या है? तेरहवां, और दाएं से क्या दिया है उसका? छब्बीसवां। क्लियर? नीचे का मतलब दायां मैं पहले ही आपको क्लियर कर चुका हूं, इसलिए नोट्स बनाते हुए चले करो जिससे एक एक चीज आपको क्लियर होती चली जाए किधर क्या है। इतना कर लिया। सबसे पहले मैं देख लेता हूं उत्तीर्ण विद्यार्थी है कितने, इस पंक्ति में उत्तीर्ण विद्यार्थी है कितने। तो आप कहेंगे सर एक ही व्यक्ति का दोनों तरफ से स्थान दिया है, कौन है? विनय का क्रम। विनय का किधर से दिया है? ऊपर से भी दिया है और नीचे से भी दिया है। तो टोटल बराबर, या तो आप ऐसे लिख दो ऊपर प्लस नीचे माइनस वन, या लेफ्ट राइट जैसे मैंने बता दिया ऐसे कर लो, ठीक है, दोनों तरीकों से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आपको बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए मैं एक ही तरीका बता देता हूँ जिससे आपको बिल्कुल कंफ्यूजन ना हो। लेफ्ट प्लस राइट तेरह प्लस छब्बीस माइनस के एक, ठीक है, इतना कर लिया, बिल्कुल ठीक है। अब टोटल मैं देखूं तो कितना आ गया? अड़तीस। अगर मुझसे टोटल विद्यार्थी उत्तीर्ण पूछे जाते तो कितना होता? अड़तीस वो होता। बट उसने आगे बोला यदि सात विद्यार्थी इस परीक्षा में, सात विद्यार्थी इस परीक्षा में अनुत्तीर्ण हुए तो बताइए कि इस परीक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे। अड़तीस मत लगा आना, ठीक है। इसने बोला यदि सात विद्यार्थी इस परीक्षा में अनुत्तीर्ण हुए तो बताइए कि इस परीक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे। ये कितने उत्तीर्ण तो आ गए अड़तीस, और कुल पूछा गया ना मेरा, तो सात इसमें अनुत्तीर्ण भी हो गए परीक्षा जो हुई थी, तो टोटल विद्यार्थी कितने थे? आप कहेंगे सर टोटल थे पैंतालीस। कितने थे? पैंतालीस। बताओ किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे।
और अच्छे समझने का प्रयास करेंगे। प्यारे बच्चों, बस एक ही आपसे बात कहता हूँ मैं बार बार, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया करें, ठीक है। जब आप अच्छे से सपोर्ट करोगे तभी हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आपको मिल पाएंगी और मुझे अच्छा भी लगेगा अगर आप लोग अच्छा सपोर्ट करेंगे तो, ठीक है। जहाँ भी शेयर कर सकते हो वहाँ शेयर किया करो, जितना हो सकता है। जो भी बच्चे यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उनके पास ज़रूर भेजा करो, जो गरीब बच्चे हैं, ठीक है। जो अमीर हैं वो कहीं से भी कोर्स खरीद के पढ़ सकते हैं, उन्हें भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट जो गरीब बच्चे हैं, घर से जो लड़कियां हैं घर से नहीं निकल सकती, तो उनको ज़रूर भेजा करो। एक बार कम से कम ट्राई तो करें, हो सकता है अगर वो बच्चे अच्छे से पढ़ेंगे तो आराम से सिलेक्शन ले जाएंगे घर बैठ कर ही, ठीक है। तो उनकी हेल्प आप इतना तो कर सकते हैं, जो भी आपके अड़ोसी पड़ोसी जो भी हैं आपके रिश्तेदारों में, तो सब में शेयर कर दिया करो। क्लियर है? अब ये क्वेश्चन पढ़ेंगे और अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। इसमें थोड़ा सा आप फंस सकते हैं अगर आपने पहले अगर चैप्टर को नहीं पढ़ा है तो। समझने का प्रयास करेंगे। क्या बोला गया है, उनतालीस विद्यार्थियों की कक्षा, उनतालीस विद्यार्थियों की क्या है, एक कक्षा है, उसमें सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है। सुरेश क्या है, अशोक से सात रैंक आगे है। यदि अशोक की रैंक अंत से सत्रहवीं है तो सुरेश की आरंभ से कौन सी रैंक है। क्वेश्चन को अच्छे समझेंगे। क्या पूछा है, सुरेश की आरंभ से कौन सी रैंक है, सुरेश की आरंभ से कौन सी रैंक है, और टोटल दिया है इसमें, टोटल दिया है ना, और सुरेश की आरंभ से रैंक पूछी गई है। आप कहेंगे सर सुरेश की आरंभ से रैंक पूछी गई है और मुझे अगर अंत से पता होनी चाहिए ना, क्योंकि टी बराबर होता है L plus R minus के वन। मान लो मुझसे किसी की भी पूछता, अगर मुझे टोटल पता है और एक इसका लेफ्ट या राइट पता है, ठीक है, मान लो लेफ्ट पता है, पता है तभी तो मैं राइट निकाल पाऊंगा। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है। तो मुझे टोटल दिया था उनतालीस, तो सुरेश की आरंभ से कौन सी रैंक पूछी गई है, तो मुझे सुरेश का अंत से स्थान पता होना चाहिए ना। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है, तो मैं कोशिश करूं कैसे निकालूं सुरेश का अंत से स्थान। सबसे पहले क्या बोला उसने, उनतालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है। ये क्या है, एक मैं मान लेता हूं एक पंक्ति है एक कक्षा में, ठीक है। सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है। यदि अशोक की रैंक अंत से सत्रहवीं है, अशोक की रैंक बाबू अंत से दे रखी है, अंत से कितनी दे रखी है बताएंगे मुझको, अंत से क्या है, अंत से बाबू ये दिक्कत हो जाती है पेन चलने में, ठीक है। यहां समझिए क्या दिया है इसमें, उनतालीस विद्यार्थियों की कक्षा है, सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है। यदि अशोक की रैंक अंत से सत्रहवीं है, अंत से कितनी देर रखी है बाबू? सत्रहवीं। किसकी रैंक है ये? अशोक की। मुझे किसकी चाहिए? सुरेश की चाहिए। तो यहाँ लाइन पे ध्यान दो, इस बार लाइन पे ध्यान दो, सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है। सुरेश क्या है बाबू? और आगे है। सुरेश आगे है कितनी रैंक? सात रैंक आगे है। सुरेश आगे है अशोक से सात रैंक, ठीक है। तो सुरेश कौन सा होगा अंत से? सत्रह और सात कितना हो जाएगा? सत्रह सात कितना हो जाएगा बाबू? कितना हो जाएगा? चौबीस। अगर सुरेश का अंत से स्थान में पूछता हूं आपसे तो आप क्या कहेंगे? चौबीस हो जाएगा। अब आरंभ से बता सकते हैं या नहीं? आरंभ से बता सकते हैं या नहीं? आप कहेंगे सर बिल्कुल बता देंगे। एक बार और समझिए, क्या उनतालीस विद्यार्थियों की कक्षा है, ठीक है। सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है। यदि अशोक की रैंक अंत से सत्रहवीं है तो सुरेश की आरंभ से कौन सी रैंक होगी? सुरेश की आरंभ से रैंक पूछी गई है तो मतलब और टोटल दे रखा है तो मतलब सुरेश का अंत से भी स्थान पता होना चाहिए ना। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है, तो ये एक पंक्ति में बना लेता हूं, क्लियर। अब यहां देखेंगे, यदि अशोक की रैंक अंत से सत्रहवीं है, अशोक की रैंक बाबू अंत से दी है, अंत से क्या है अशोक की रैंक? सत्रहवीं। क्लियर है। मुझे सुरेश की रैंक चाहिए अंत से, तो ये यहाँ पढ़ेंगे, फिर आप यहाँ पढ़ेंगे, सुरेश अशोक से सात रैंक आगे है, ये अशोक है, सुरेश क्या इससे आगे है? कितनी रैंक आगे है? सात रैंक आगे है। तो सात जब सत्रह में जोड़ूंगा मैं कितना हो जाएगा? कितनी हो जाएगी? आप कहेंगे सर चौबीस हो जाएगी। किसकी रैंक? सुरेश की अंत से कितनी हो जाएगी? चौबीस हो जाएगी। क्लियर है। आप प्रारंभ से बता सकता हूं, बिल्कुल बता सकता हूं। क्या फॉर्मूला होता है? टी बराबर L plus R minus के वन। क्लियर। टी कितना दिया? उनतालीस। एल कितना है बताओ मुझको। आप कहेंगे सर ये तो बताना है आरंभ से, तो आर कितना है? ट्वेंटी फोर माइनस के वन। जब मैं इसको सोल्व कर रहा हूँ प्यारे बच्चों तो सोल्व आप कर सकते हैं। एल प्लस कितना हो जाएगा? Twenty three. सोल्व कर सकते हैं या नहीं? आप कहेंगे सर बिल्कुल कर सकते हैं, काफ़ी आसान है। तो कितना आ जाएगा? एल बराबर बताओ मुझको कितना आ जाएगा? आप कहेंगे सर उनतालीस में से तेईस माइनस करूंगा तो मेरा आ जाएगा सोलह। कितना आ जाएगा? सोलह। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कई कई बार क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए, ये आपके उंगलियों पर क्वेश्चन हो जाएंगे। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे।
क्वेश्चन की लैंग्वेज ही बस आपको समझनी है और क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। इसको पढ़ेंगे। सोलह लड़कों की एक पंक्ति में जब प्रकाश को बाईं ओर दो स्थान स्थानांतरित किया जाता है, मतलब खिसकाया जाता है, तो वह बाएं सिरे से सातवां हो गया। पंक्ति की दाईं ओर से उसकी पूर्व स्थिति क्या थी? ठीक है, पंक्ति की किधर से पूछिए, दाईं ओर से। काफी आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है प्यारे बच्चों। ठीक है, क्या है बताओ मुझको। सोलह लड़कों की एक पंक्ति है, ये कोई पंक्ति है कितने की? सोलह लड़कों की। सोलह लड़कों की एक पंक्ति है। बताओ यहां तक कोई दिक्कत नहीं है आपके आंसर, कोई भी दिक्कत नहीं है। जब प्रकाश को बाईं ओर दो स्थान स्थानांतरित किया जाता है तो वह बाएं सिरे से सातवां हो गया। बाएं से किस कौन सा हो गया? सातवां हो गया। कौन सा? सातवां हो गया। क्लियर है? बाएं से क्या हो गया? सातवां हो गया। अब मुझे ये बताइए, उसने क्या पूछा है? पंक्ति की दाईं ओर से उसकी पूर्व स्थिति क्या थी, मतलब पहले स्थिति क्या थी। तो पहले का स्थान मुझे प्रकाश का पता होना चाहिए, पहले कौन सा स्थान था प्रकाश का, क्योंकि पूर्व स्थिति पूछी है ना। अगर कुछ ना बोलता, पूछ लेता पंक्ति की दाईं ओर से प्रकाश की स्थिति क्या है, तब मैं बता देता यहीं से। तो मुझसे क्या पूछा है, तो पंक्ति की दाईं ओर से उसकी पूर्व स्थिति क्या थी। तो पूर्व स्थान मुझे पता होना चाहिए प्रकाश का क्या था। तो मुझे बताओ इसने क्या बोला, जब प्रकाश को बाईं ओर दो स्थान स्थानांतरित किया जाता है, दो स्थान स्थानांतरित किया गया बाईं ओर, तो बाएं सिरे से वो सातवां हो गया। अगर पहले मैं उसका स्थान पूछूं तो क्या होगा? आप कहेंगे सर पहले उसका स्थान रहा होगा बाएं से नौवां। ठीक है, क्या रहा होगा बाएं से पहले स्थान? नौवां रहा होगा ना। जब यहाँ पे फिर पढ़ेंगे, जब प्रकाश को बाईं ओर दो स्थान, पहले उसका ये रहा होगा, जब इसको बाईं ओर दो स्थान खिसकाया, बाईं ओर आपको पता है किधर खिसकेगा, बाईं ओर दो स्थान खिसकाया तो वह बाएं सिरे से कौन सा सातवां हो गया। तो मतलब पहले कौन सा रहा होगा, नौवां रहा होगा ना। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है। तो मुझे काम जो करना है उसकी पूर्व स्थिति पर काम करना है। क्लियर है? क्योंकि मुझसे पूछा ही गया है पंक्ति की दाईं ओर से उसकी पूर्व स्थिति क्या थी। क्वेश्चन खत्म हो गया, बस इतना सा आपको समझना था। क्या होता है, T बराबर L plus R minus K one. Clear है? टोटल कितना दिया, सोलह बराबर, लेफ्ट से कितना स्थान है नौ, प्लस राइट से मुझे बताना है माइनस के वन। क्लियर? सोलह बराबर पेन भी चलने में प्यारे बच्चों पसीना इतना आ रहा है कि स्क्रीन पे गिर गया, पेन भी नहीं चल पा रहा है इस पर, ठीक है। तो आपको समझना है ठीक से, कितना सोलह बराबर नौ में से एक जाएगा आठ बचेगा प्लस आर, आर मुझसे पूछा है कितना हो गया उसकी पूर्व स्थिति, आप कहेंगे सर आठवीं, ठीक है, सोलह में से आठ जाएगा आठ बचेगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बस आपको लैंग्वेज को समझना है, क्वेश्चन में बोला क्या गया है। क्लियर है? आगे देखेंगे, क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यही क्वेश्चन आपको फंसा देते हैं अगर आप अच्छे से पढ़कर नहीं जाते हैं तो। इसको देखेंगे, काफी इजी क्वेश्चन है, आसानी से कर सकते हैं। क्या बोला गया इसमें, आप कहेंगे सर चौहत्तर लड़कियों की एक पंक्ति है, कितनी, ये कोई पंक्ति है, कितनी, सेवेंटी फोर। कितनी लड़कियां हैं इसमें, सेवेंटी फोर लड़कियां हैं। क्लियर। श्वेता बाएं छोर से सत्ताईसवें स्थान पर है। श्वेता बाबू बाएं छोर से कौन से स्थान पर है, सत्ताईसवें स्थान पर है। क्लियर। पलक श्वेता के दाएं सातवें स्थान पर है। पलक श्वेता के दाएं, दाएं मतलब किधर चलना आपको पता है ना, श्वेता के दाएं, श्वेता के दाएं कौन से, श्वेता के दाएं सातवें स्थान पर, तो इसके दाएं सातवां मुझे चलना है, तो सत्ताईस और सात कितना हो जाएगा मेरा, थर्टी फोर, चौंतीस हो जाएगा। अगर इसका स्थान पूछूं बाएं से, बाएं से अगर इसका स्थान पूछूं प्यारे बच्चों, पलक का पूछूं तो बता दोगे कितना हो जाएगा, ये किसका स्थान है, पलक का, ठीक है। श्वेता बाएं छोर से कितनी थी, सत्ताईसवीं थी। कौन, श्वेता। बताओ, इतना तो बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं है प्यारे बच्चों, समझना होगा, अभी डिजिटल बोर्ड मेरे पास नहीं है, ठीक है, इसलिए आपसे कहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो, इस पर ही आपको समझना होगा जब आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो। इतना क्लियर हुआ, आपका आंसर बिल्कुल क्लियर हो गया। तो क्या पूछा गया है, पलक का स्थान पंक्ति के दाएं छोर से क्या होगा। कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में, काफी इजी क्वेश्चन है, आप देखते ही ऐसे क्वेश्चन को बना सकते हैं। कैसे करेंगे, आप कहेंगे सर पलक का बाएं से मुझको पता है चौंतीसवां है, दाएं से बता सकता हूं, एक फॉर्मूला बताया था, टी बराबर एल प्लस आर माइनस के वन। टी कितना है सेवेंटी फोर, एल कितना है, लेफ्ट से कितना है पलक का thirty four plus R minus के वन। प्यारे बच्चे अब इसको सोल्व करेंगे तो सेवेंटी फोर इक्वल टू कितना, थर्टी फोर में से माइनस करेंगे थर्टी थ्री प्लस के आर। राइट से स्थान निकाल सकते हो, सेवेंटी फोर में से थर्टी थ्री माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा बताओ मुझको, कितना बच जाएगा? आप कहेंगे सर ये बच जाएगा, चार में से तीन गए एक, सात में से तीन गए चार, इकतालीस, फोर्टी वन। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पर, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, काफी इजी क्वेश्चन था, ठीक है। क्या हो जाएगा? फोर्टी वन, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है इसको समझेंगे अच्छे से। इसमें क्या बोला गया है, सैंतीस लड़कियों की एक पंक्ति में स्कूल बिल्डिंग, स्कूल बिल्डिंग की ओर मुख करके खड़ी हुई आयशा बाएं छोर से पंद्रहवें स्थान पर है। कितनी लड़कियां हैं? सैंतीस लड़कियां। मैं मान लेता हूं ये कोई पंक्ति है, टोटल लड़कियां कितनी हैं? थर्टी सेवन। प्यारे बच्चों कोई दिक्कत तो नहीं है अभी तक? कितनी लड़कियां इस पंक्ति में? Thirty seven. क्लियर। आयशा बाएं छोर से पंद्रहवें स्थान पर है। आयशा बाबू इधर बाएं छोर से कौन से स्थान पर है? पंद्रहवें स्थान पर। यदि वह छह स्थान दाएं ओर स्थानांतरित हो जाती है, यदि वह छह स्थान दाएं ओर स्थानांतरित हो जाती है, मतलब दाएं ओर खिसक जाती है, कितने स्थान? छह स्थान। बाबू इधर को दायां मतलब इधर को तो खिसकाना है, कितना स्थान खिसकाना है? छह। तो पंद्रहवें पे थी ये पहले, अब छह स्थान और खिसका दिया दाईं ओर, तो पंद्रह छह कितना हो गया? आप कहेंगे सर इक्कीस। अब कौन से स्थान पर हो गई है आयशा? आप कहेंगे सर आयशा हो गई इक्कीसवें स्थान पर। किधर से? बाएं छोर से। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। तो दाएं छोर से उसकी स्थिति क्या होगी? दाएं छोर से उसकी स्थिति बतानी है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। आयशा का स्थान बताना है, आयशा का स्थान बाएं से पता है, दाएं से बताना है। टोटल तुमको पता है, एक ही फॉर्मूला तुमको बताया गया है, टी बराबर एल प्लस आर माइनस के वन। बताओ इससे अलग तो कुछ नहीं है। आप कहेंगे सर कुछ भी नहीं। टोटल मुझको दिया है कितना? थर्टी सेवन बराबर लेफ्ट से कितना? Twenty one plus right minus के वन। क्लियर है? अब इसको इतना तो सोल्व कर ही सकते हैं आप। थर्टी सेवन इक्वल टू कितना बचेगा? Twenty plus are.
अब आर तो निकाल सकते हैं, सैंतीस में से माइनस करेंगे कितने, बीस, कितना बच जाएगा? आप कहेंगे सर सत्रह बच जाएगा। कौन सा? सत्रह बच जाएगा बाबू, सत्रह। आप कहेंगे सर ये सोलह दिया है, इक्कीस, बीस, अठारह, मतलब इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं। क्या होगा? इनमें से कोई नहीं, क्योंकि हमारा जो आंसर है उसकी दाईं ओर से स्थिति जो होगी वो क्या होगी, सत्रहवीं होगी। प्यारे बच्चों क्लियर है, कोई दिक्कत किसी बच्चे को नहीं होनी चाहिए। देखते ही क्वेश्चन बनने चाहिए ये, कसम खा लो कि पेन उठाना ना पड़े ऐसे क्वेश्चन में, इतनी प्रैक्टिस आपको एग्जाम तक कर लेनी है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, चालीस विद्यार्थियों की एक पंक्ति में कितनी, चालीस विद्यार्थियों की एक पंक्ति है, चालीस विद्यार्थियों की प्यारे बच्चों एक पंक्ति है। जब नितिन को उसके दाईं ओर आठ स्थान खिसका दिया जाता है, जब नितिन को उसके दाईं ओर आठ स्थान खिसका दिया जाता है कितना, तो उसका स्थान दाएँ अंत से बाईसवां हो जाता है। कुछ भी नहीं है, दाएँ दाएँ से बताओ उसका स्थान कौन सा हो गया, आप कहेंगे सर बाईसवां हो गया। कौन सा हो गया? बाईसवां हो गया। किसका? नितिन की बात चल रही है। बताओ यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या पूछा गया है, उसी पंक्ति में उसका वास्तविक स्थान बाएँ अंत से क्या होगा। प्यारे बच्चों क्या पूछा गया है, उसी पंक्ति में उसका वास्तविक स्थान बाएँ अंत से क्या होगा। यहीं पे क्वेश्चन मत करने लगना, कभी एकदम करना शुरू कर दो। सर दाएँ से दिया बाएँ से ऐसे बता देता हूँ, टी बराबर एल प्लस आर माइनस के वन, और यहाँ पर लगा दो टी बराबर चालीस और एल बताना है, आर लगा दो बाईस माइनस एक, गलत हो जाएगा, सिलेक्शन कभी नहीं ले पाओगे, बता रहा हूँ, गलती मत कर देना, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लिया करो। क्वेश्चन में बोला गया उसी पंक्ति में उसका वास्तविक स्थान, वास्तविक स्थान पूछा है, मतलब वास्तविक स्थान, ठीक है। तो ये बाईसवां जो हुआ था ये खिसकाने के बाद ही तो हुआ था। जब नितिन को उसके दाईं ओर आठ स्थान खिसका दिया जाता है तो उसका स्थान तभी तो हुआ था दाएँ से बाईसवां। वास्तविक स्थान अगर पूछूँ मैं उसका दाएँ से तो आप क्या कहेंगे, बताओ आप क्या कहेंगे? अगर वास्तविक स्थान आपसे पूछता हूँ तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे सर उसका पहले जो स्थान होगा वो कितना होगा, पहले जो स्थान होगा उसका वो कितना होगा? आप कहेंगे सर पहले रहा होगा उसका दाएँ से तीसवां स्थान, दाएँ से तीसवां स्थान तो रहा होगा।
दाएं से तीसवां रहा होगा या नहीं? पहले नितिन का कौन सा स्थान रहा होगा? वास्तविक स्थान तीस रहा होगा। क्लियर? जब नितिन को उसके दाईं ओर आठ स्थान खिसका दिया गया, जब इसको आठ स्थान दाईं ओर खिसकाया होगा, दाईं ओर मतलब इधर खिसकाया होगा, इधर मतलब पीछे की तरफ जा रहे हैं ना, तो घटेगा ना। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है, जब पीछे की तरफ खिसकाया होगा आठ स्थान तभी तो उसका बाईसवां हुआ ना। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है, तो पहले जो स्थान होगा उसका दाएं से वास्तविक स्थान वो क्या होगा? तीसवां होगा। क्लियर है? किसी बच्चे को यहाँ कोई डाउट तो नहीं है ना? कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। बार बार समझने का प्रयास किया करो। कितना होगा पहले स्थान उसका वास्तविक? तीसवां स्थान होगा। तो उसी पंक्ति में उसका वास्तविक स्थान बाएं से बताना है। अब बता देंगे टी बराबर एल प्लस आर माइनस के वन। टी कितना दिया? चालीस बराबर एल बताना है, लेफ्ट से बताना है, राइट से उसका वास्तविक स्थान क्या है? तीस माइनस के एक। क्लियर? चालीस बराबर एल, ठीक है, यहां से कितना बच जाएगा? आप कहेंगे सर उनतीस। कितना बचेगा? उनतीस। उनतीस। अब एल बताओ कितना आ गया? चालीस माइनस उनतीस करेंगे कितना हो जाएगा? ग्यारह। कितना आ जाएगा? लेफ्ट से कितना आ गया उसका स्थान? ग्यारहवा। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आसान क्वेश्चन था, बस क्वेश्चन की लैंग्वेज को आपको पकड़ना है। जो बच्चा क्वेश्चन की लैंग्वेज पकड़ गया वो आसानी से क्वेश्चन बना जाएगा। क्लियर है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि आपको पता है ये पंक्ति है, ठीक है, ये पंक्ति है। क्लियर? मान लो मुझे इधर से किसी का दसवां स्थान दिया है, ठीक है, दसवां स्थान दिया है। अगर मुझे इसके आगे जाना है, इसके आगे जाना मतलब इसके दाएं जाना है, तो मान लो पाँच आगे जाना तो मैं इसमें पाँच जोड़ूंगा। अगर इसका मान लो स्थान क्या दिया, दसवां दिया है, और मुझे पीछे जाना है, मुझे पीछे जाना है तो मैं घटाऊंगा ना इसमें से। मान लो मुझे पाँच पीछे जाना है, पाँच किधर जाना है, इसमें बाईं ओर जाना है, तो पाँच इसमें घटाऊंगा। वही कंडीशन यहाँ थी। समझने का प्रयास करो, समझने का प्रयास करो। उसका स्थान दाएं अंत से कौन सा हो गया? बाईसवां। मान लो दाएं से क्या हो गया? बाईसवां हो गया, ठीक है, कौन सा हो गया? दाएं से बाईसवां हो गया। ये कब हुआ है? जब उसको दाईं ओर आठ स्थान खिसका दिया जाता है। मतलब पहले वो यहाँ रहा होगा ना, दाईं ओर मतलब इधर की तो खिसकाया होगा, तो पहले वो आठ स्थान आगे होगा ना इससे, तो बाईस प्लस आठ कौन सा होगा? तीस होगा ना उसका, तीसवां होगा ना पहले उसका दाएं से स्थान। क्लियर है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब उसको दाईं ओर इधर को खिसकाया आठ स्थान तभी तो बाईसवां हुआ है, क्योंकि पीछे की तरफ को जाएंगे तभी तो माइनस होंगे ना।
अब मुझे लगता है किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, समझने का प्रयास करिए, आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। उत्तर की ओर मुंह करके तीस छात्रों की एक पंक्ति में टी के के दाईं ओर चौथा है, जो दाएं सिरे से पांचवा है। कौन? टी और के की बात चल रही है। उत्तर की ओर मुंह करके तीस छात्रों की एक पंक्ति है। कितने छात्रों की? तीस छात्रों की एक पंक्ति है प्यारे बच्चे, ठीक है। टी के के दाईं ओर चौथा है, टी के के दाईं ओर चौथा है, जो दाएं सिरे से पांचवा है। क्लियर? तो पी की बाएं सिरे से स्थिति क्या है? इसको तो एक सेकंड भी नहीं लगना चाहिए था। हमें क्या पूछा है? पी की बाएं सिरे से स्थिति पूछी है बाबू। पी का हम क्या बता दें, हमसे तो पी का जिक्र ही ना हुआ। टी के के दाईं ओर चौथा है, जो दाएं सिरे से पांचवा है। तो टी और के की बात चल रही है और हमने यहाँ से आके पूछ लिया उसने पी की बाएं सिरे से स्थिति क्या है। भाई पी का कुछ बताते तो सही, पी दाएं से क्या है, बाएं से क्या है, किसके दाएं है किसके बाएं है, पी का तो कुछ बताया ना। इन्होंने तो टी और के का जिक्र कर दिया। टी के के दाईं ओर चौथा है, जो दाएं सिरे से पांचवा है। तो पी की बाएं सिरे से स्थिति क्या है? भाई पी का तो हमें पता ही ना कुछ, तो क्या कहेंगे? ज्ञात नहीं कर सकते। क्या कहेंगे? ज्ञात नहीं कर सकते, ज्ञात नहीं कर सकते प्यारे बच्चों। क्लियर है? आसान है, देखते ही ऐसे क्वेश्चन में टाइम आपको नहीं लगाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, काफी आसान क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन बनने की प्रबल संभावना है। स्थान परिवर्तन वाले प्रश्न, स्थान परिवर्तन वाले। लड़कियों की एक पंक्ति में यदि मधु जो बाएं सिरे से दसवें स्थान पर है और बीना जो दाएं सिरे से नौवें स्थान पर है, परस्पर अपने स्थान बदल लें तो मधु बाएं से पंद्रहवीं हो जाएगी। उस पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं? जब भी स्थान परिवर्तन वाला क्वेश्चन आपको मिले, जब भी स्थान परिवर्तन वाला क्वेश्चन मिले, दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं इसमें। एक तो उसमें पूछता है पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं, एक किसी का भी मधु का, ये इसमें जो भी बात चल रही मधु का बाएं से स्थान पूछ लेता या बीना का पूछ लेता, इस तरीके से क्वेश्चन में कह सकता था मधु का दाएं से स्थान बताओ, इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा एक, और एक बनेगा कुल कितनी लड़कियां हैं। तो दोनों को समझेंगे, मैं क्लियर करने का पूरा प्रयास करूंगा। क्लियर है?
उस पंक्ति में कुल कितनी लड़कियां हैं ये मुझसे पूछा गया है। ठीक है, जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले स्थान परिवर्तन वाला, परस्पर अपना स्थान बदल लें, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले स्थान बदलने के बाद आना है, परस्पर अपना स्थान बदल लें, उसके बाद आपको आगे बढ़ना है। तो मधु बाएं से पंद्रहवीं हो जाएगी, बाएं से क्या हो जाएगी, पंद्रहवीं हो जाएगी। लेफ्ट से क्या हो गई, या बायां लिखना चाहो बायां लिख दो, कितनी होगी बाएं से, पंद्रहवीं। स्थान परिवर्तन के बाद देखना है। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। फिर आपको क्या करना है, इसमें दायां वाला जोड़ देना है। क्या जोड़ देना, दायां वाला। दायां वाला बताओ मुझे कहाँ है, तो दाएं से नौवें स्थान पर है। दायां वाला इसमें जोड़ना है, इसका विपरीत, मतलब ये बायां है तो इसका विपरीत जोड़ना है, बाएं का अपोजिट दायां। अगर ये दायां होता तो इसमें बायां वाला जोड़ता। क्लियर? उन दोनों को जोड़ देना है। पंद्रह और नौ कितने हो जाएंगे, आप कहेंगे सर ये हो जाएंगे चौबीस। कितने हो गए, चौबीस। इसमें से एक माइनस कर देना है, एक माइनस करा प्यारे बच्चों, हमारा आंसर आ गया option number C correct answer. कुछ समझ में आया? एक बार और समझेंगे। जब भी स्थान परिवर्तन वाले प्रश्न मिले आपको स्थान बदलने के बाद आना है। मधु बाएं से कौन से स्थान पर हो गई, पंद्रहवें स्थान पर। बाएं से कौन से हो गई, पंद्रहवें स्थान पर। क्लियर है, पंद्रहवां। तो बायां है तो इसका अपोजिट इसमें जोड़ देना है। क्लियर? इसका अपोजिट क्या होगा, दायां। दायां बाबू इसमें जोड़ो कितना हो जाएगा, दायां यहीं पे तो लिखा है, दाएं से नौवां, पंद्रह नौ चौबीस, जो जोड़ का है उसमें से एक माइनस कर दो, करेक्ट आंसर क्या होगा, तेईस। बताओ किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ गए? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं जिससे आपका डाउट पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। इसमें क्या बोला गया है, पुरुषों की एक पंक्ति में मनोज दाईं ओर से तीसवें स्थान पर और किरण बाईं ओर से बीसवें स्थान पर। जब वे अपना स्थान बदल लें तो मनोज दाईं ओर से पैंतीसवें स्थान पर हो जाता है। तदनुसार उस पंक्ति में पुरुषों की कुल संख्या कितनी है? पुरुषों की कुल संख्या मुझको बतानी, क्या बतानी, कुल बतानी है। आप कहेंगे सर आपने कहा है स्थान बदलने के बाद आना है, वे अपना स्थान बदल लेते हैं, इसके बाद पढ़ना है। तो मनोज दाईं ओर से पैंतीसवें स्थान पर हो जाता है। दाएं से क्या हो गया, दाएं से क्या हो गया, पैंतीसवां स्थान। इसमें क्या करना है, आपने कहा सर इसका अपोजिट जोड़ देना है, तो दायां का अपोजिट बायां वाले इसमें जोड़ देंगे।
बायां बताओ कितना है, बाईं ओर से बीसवां स्थान है, तो बीस इसमें जोड़ेंगे, पैंतीस और बीस कितना हो जाएगा, पचपन, माइनस एक कितना हो जाएगा, माइनस वन कर देना है, तो क्या हो जाएगा फिफ्टी फोर। प्यारे बच्चों ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा चौवन। क्लियर है? किसी बच्चे को कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। समझ गए? जब कुल पूछा जाएगा तो हमें ये करना है, जब पंक्ति में पुरुषों की कुल संख्या पूछी जाए तब हमको ये करना है। इतना क्लियर हुआ? बिल्कुल क्लियर है। अब आगे देख लेते हैं इसमें का और कौन से टाइप का क्वेश्चन बन जाता है। इसको भी देखेंगे, इसमें क्या दे रखा है। प्यारे बच्चे इसको देखिए, लड़कियों की एक पंक्ति में काव्य बाईं से पांचवी और प्रीति दाईं ओर से छठवीं हैं। जब वे अपना स्थान एक दूसरे से परिवर्तित कर लेती हैं तो काव्य बाईं ओर से तेरहवीं हो जाती है, तो दाईं ओर से प्रीति का स्थान कौन सा है? तो दाईं ओर से प्रीति का स्थान मुझे बताना है। कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में। अभी तक हमसे क्या पूछता था, तो पंक्ति में कुल पूछता था, कुल। अब इसमें क्या पूछा गया, तो दाईं ओर से प्रीति का स्थान क्या पूछा गया, दाईं ओर से पूछा गया है। दाईं या बाईं से पूछा है तब आपको क्या करना है। क्लियर है? अब समझिए अच्छे तरीके से। सबसे पहले इतना काम तो करना है, स्थान परिवर्तन के बाद आना है। काव्या बाईं ओर से क्या हो गई, तेरहवीं हो गई। काव्या, काव्या क्या हो गई बाबू, आप कहेंगे सर काव्या हो गई बाईं से, बाईं से क्या हो गई, तेरहवीं। पहले तो इसका अपोजिट इतना काम तो करना ही है, दायां इसमें जोड़ देना इसका अपोजिट, ठीक है। दायां क्या दिया है, दाईं ओर से स्थिति बताओ, दाईं ओर से छठवीं है, दाईं ओर से जोड़ देना है। क्लियर? तेरह छः कितने हो गए, कितने हो गए, आप कहेंगे सर उन्नीस। बताओ यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक बताओ कोई दिक्कत तो नहीं है। आप कहेंगे सर यहाँ तक तो कोई भी दिक्कत नहीं है, ये तो काफ़ी आसान है। जब बाबू ये आसान है तो दिक्कत क्या आ रही है? अगर मुझसे कुल पूछा गया होता तो उन्नीस में से मैं एक माइनस कर देता, आंसर आ जाता। क्लियर? इतना काम तो दोनों में करना है। कुल पूछा जाए तो क्या करता, उन्नीस में से एक माइनस कर देता। बट मुझसे क्या पूछा गया तो दाईं ओर से प्रीति का दाईं या बाईं ओर से स्थान पूछा जाए तो क्या करना है, हमने इसका भी यूज कर लिया, इसका भी यूज कर लिया, जो बच जाए उसको माइनस कर दो। क्या बचा, ये पाँच बच रहा है ना, तो इसको माइनस कर दो। पाँच को माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, जब पाँच को मैं माइनस करूंगा तो उन्नीस में से पाँच माइनस करूंगा चौदह आ जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया या नहीं? क्लियर हो जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ठीक है, क्वेश्चन पढ़ेंगे, पढ़ते ही आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तब विमल का दाईं ओर से क्रम कितना हो जाएगा? दाईं ओर से क्रम पूछा गया है। क्वेश्चन को पढ़ते ही मेरे समझ में आ गया कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे पहले देखा स्थान परिवर्तन वाला प्रश्न है। यदि वह अपना स्थान आपस में बदल लें, आपस में बदलने के बाद आगे बढ़ना होता है तो कमला बाईं ओर से सोलहवें क्रम पर हो जाएगी। बाईं ओर से, बाईं ओर से बायां, बाबू क्या दिया बाएं से सोलहवां, तो इसका अपोजिट इसमें जोड़ेंगे दायां। दायां मैं इसमें जोड़ूंगा, दायां कितना दिया है, दाईं ओर से बारहवें क्रम पर। जब इन दोनों को मैं जोड़ूंगा तो टोटल कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। क्लियर हो गया। अगर मुझसे यहाँ पे कुल पूछा हो तो पंक्ति में कुल कितने हैं, कुल कितने विद्यार्थी हैं, तो एक माइनस और कर देता अट्ठाईस में से। क्लियर। पर मुझसे क्या पूछा गया है, विमल का दाईं ओर से स्थान पूछा गया है। तब क्या करना है, आप कहेंगे सर इसका भी यूज कर लिया, इसका भी यूज कर लिया, जो बच गया उसको माइनस कर दो, माइनस इसमें से दस में कर दूंगा तो मेरा आंसर आ जाएगा अठारह। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। अब प्यारे बच्चों नेक्स्ट टाइप है, ठीक है, इसलिए मैं टाइप वाइज आपको क्वेश्चन को कराता रहता हूं जिससे आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आए प्यारे बच्चों, ठीक है। इतना क्लियर हो गया आपका। स्थान परिवर्तन वाला क्वेश्चन कभी गलत तो नहीं करोगे ना, काफी आसान है। अब इस टाइप पे यूपी पुलिस में पिछले बार क्वेश्चन प्रीवियस में पूछा गया था, तो इसको भी अच्छे से समझेंगे, ठीक है। बहुत अच्छे क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं, मैं पूरी तरीके से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। एक फॉर्मूला बताया केवल अभी तक, दो फॉर्मूले और बताऊंगा, बस इनसे अलग और इस चैप्टर में कुछ भी नहीं है, ठीक है। समझिए, एक प्यारे बच्चों होता है m बराबर t माइनस एल प्लस के आर, ठीक है। एक होता है m बराबर L plus R minus T plus two, minus T plus two. प्यारे बच्चे दो फॉर्मूले होते हैं, क्लियर है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। एक m बराबर t minus L plus के आर, एक m बराबर L plus R bracket T plus two. इतनी बात क्लियर। सर ये यूज कैसे होंगे, अब यूज ये कैसे करने हैं? जब भी पंक्ति में अधिकतम पूछे अधिकतम कितने लड़के हैं, अधिकतम के लिए। किसके लिए? अधिकतम के लिए। ये बाबू किसके लिए? न्यूनतम के लिए। पंक्ति में पूछा है न्यूनतम कितने लड़के हैं। लिखते हुए चलेंगे, नोट्स अच्छे तरीके से बने होने चाहिए जिससे आपको बाद में पढ़ने में आसानी हो। अधिकतम के लिए मेरे प्यारे बच्चों नीचे वाला न्यूनतम के लिए। क्लियर है? इतनी बात क्लियर हुई आपके आंसर बिल्कुल ठीक है। बट ये एम टी एल आर है क्या बाबू? एम को बस आपको जानना है, एम बराबर मिडिल, मिडिल मतलब मध्य में, मध्य में लड़कों की संख्या दी होगी, मध्य में चार लड़के हैं, तीन हैं, तो एम का मान होगा वो। क्लियर है? टी आप जान चुके हैं, टी टोटल होता है, लेफ्ट और ये राइट होता है। इतना क्लियर है? दोनों फॉर्मूले याद कर लिए, आप कहेंगे सर बिल्कुल याद कर लिए। लिख लो अपनी कॉपी में। अब मैं क्वेश्चन आपको करा देता हूं किस तरीके से इन पे क्वेश्चन हमको सॉल्व करने हैं। इसमें बोला गया लड़कों की एक पंक्ति में अमन ऊपर से बारहवें तथा नीचे से अठारहवें स्थान पर है। यदि अमन तथा बमन के मध्य में छह लड़के हैं तो पंक्ति में अधिकतम कितने लड़के हैं? अधिकतम कितने लड़के हैं ये पूछा गया, मतलब मुझसे टी की वैल्यू पूछी गई है। अधिकतम पूछा गया, फॉर्मूला कौन सा यूज करने वाला हूं? आप कहेंगे सर फॉर्मूला आप यूज करोगे, कौन सा यूज करेंगे बताओ, बताओ मुझको कौन सा यूज करने वाला हूं। आप कहेंगे सर आप लगाने वाले हैं एम बराबर, एम बराबर कौन सा, T minus L plus के आर. ये बता अधिकतम के लिए बताओ मुझको। आप कहेंगे सर बिल्कुल ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है, काफ़ी आसान है। ठीक है, बताओ इतना तो कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक किसी बच्चे को, किसी बच्चे को यहाँ तक आप कहेंगे सर कोई भी दिक्कत नहीं है। क्लियर? अधिकतम के लिए ये फॉर्मूला लगेगा। अब यहाँ से इनकी वैल्यू रख देंगे। मध्य में कितने लड़के? छः, तो एम का मान कितना हो गया? छः। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। टी मुझे बताना है माइनस एल प्लस आर, मतलब दोनों को इनको जोड़ना है बारह और अठारह को। एल प्लस आर बारह और अठारह कितने हो जाएंगे? आप कहेंगे सर तीस हो जाएंगे, तो मैं तीस कर देता हूँ। इतनी कैलकुलेशन तो आती है ना। मैं कह रहा हूँ पेन भी उठाना नहीं पड़ना चाहिए इनमें, जितने क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ एक बार प्रैक्टिस के बाद। टी मुझसे पूछा गया है बाबू, टी कितना हो जाएगा, इधर आके प्लस हो जाएगा तो कितना हो जाएगा छत्तीस, कितना हो जाएगा छत्तीस। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? किसी बच्चे को कोई दिक्कत तो नहीं है? कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे।
मैं एक मल्टीप्लेक्स में एक शो के लिए टिकट खरीदने की एक कतार में सातवें स्थान पर हूँ। मैंने अपने पड़ोसी को देखा जो अंत से नौवें स्थान पर है। हम दोनों के बीच तीन व्यक्ति हैं। कतार में व्यक्तियों की न्यूनतम संख्या कितनी है? बाबू क्या पूछा गया है, इस पर ध्यान देंगे, न्यूनतम संख्या पूछी गई है। फॉर्मूला कौन सा लगने वाला है? आप कहेंगे sir M is equal to L plus R minus T plus two. Clear है? आप कहेंगे सर बिल्कुल क्लियर है। क्यों लगाया? न्यूनतम की बात इसने की है। अधिकतम की बात करेगा तो कौन सा फॉर्मूला? आप कहेंगे sir M is equal to T minus L plus के आर ब्रैकेट में। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। एम कितना दिया है, दोनों के बीच कितने? तीन व्यक्ति हैं, तीन रख दिया। एल प्लस आर दोनों को जोड़ दूंगा, सात और नौ कितना हो जाएगा? सोलह। माइनस इसको ब्रैकेट से निकाल लेता हूं तो माइनस टी, ये ब्रैकेट हटाऊंगा तो प्लस का टू किसका हो जाएगा? माइनस को हो जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट से पहले अगर माइनस लगाओ तो अंदर के साइन चेंज हो जाते हैं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब तीन बराबर सोलह में से क्या करेंगे, दो माइनस करेंगे, कितना बच जाएगा? Fourteen minus T. T की वैल्यू अगर मुझसे पूछोगे आप तो इतना सोल्व तो कर सकते हो, आप कहेंगे सर ग्यारह आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? ग्यारह। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी आसान क्वेश्चन था, देखते इन क्वेश्चन को बना सकते हैं, बिना पेन उठाए भी इन क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, बस एक बार आपने अच्छे से प्रैक्टिस की हो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है। अब क्वेश्चन को देखेंगे, चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में सचिन ऊपर से पंद्रहवें व सिद्धार्थ नीचे से बारहवें क्रम पर है, तो बताओ सचिन व सिद्धार्थ के बीच में कितने लड़के हैं। अब यहाँ पे आप कहोगे सर इसने टोटल तो आपके दे दिया, टोटल तो इसने दे दिया, अब हमसे पूछ लिया बीच में कितने लड़के हैं। सर अब कौन सा फॉर्मूला लगाएं, अब तो हमें यही ना पता अधिकतम वाला लगेगा या न्यूनतम वाला लगेगा। तो अब कुछ भी आपको परेशान नहीं होना है, आपको ध्यान रखना है अगर मैं चालीस में से इसमें टोटल में से इन दोनों के जोड़ को, इन दोनों के जोड़ को घटा सकता हूं, अगर टोटल में से चालीस में से जो भी यहाँ पे टोटल दिया होगा उसमें से अगर इन दोनों के जोड़ को मैं घटा सकता हूँ, ठीक है, इन दोनों के जोड़ को माइनस कर सकता हूँ, मतलब इन दोनों को जोड़ कितना हो जाएगा पंद्रह और बारह का जोड़ कितना हो जाएगा सत्ताईस, मतलब सत्ताईस को माइनस कर सकता हूँ मैं चालीस में से। तो फॉर्मूला कौन सा लगाने वाला हूँ, एम बराबर टी माइनस एल प्लस के आर. इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, आसान है, ठीक है, बिल्कुल आसान है। तो कौन सा लगाऊंगा, एम बराबर T minus L plus के आर बाबू। क्लियर है? एम कितना पूछा है हमसे, एम मतलब बीच में बताने हैं। टी कितना है? चालीस है, माइनस एल प्लस आर पंद्रह और बारह कितना हो जाएगा? सत्ताईस। एम जब कितना आ जाएगा? चालीस में सत्ताईस माइनस करूंगा तेरह। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? विद इन सेकेंड, एक एक सेकेंड के ये क्वेश्चन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, देखते ही क्वेश्चन को बना देंगे। अच्छे विद्यार्थियों की कक्षा में मयंक का दाएं से तेरहवां व रितु बाएं से अठारहवें में है, तो बताओ रितु व मयंक के बीच कितने विद्यार्थी हैं? रितु व मयंक के बीच विद्यार्थी एम की वैल्यू पूछी है। आप कहेंगे सर कौन सा फॉर्मूला? मैंने कहा बाबू कुछ भी नहीं है इसमें, तो टोटल में से मैं इन दोनों के जोड़ को घटा सकता हूँ ना। आप कहेंगे सर बिल्कुल, तो मैंने कहा है एक ही फॉर्मूला एम बराबर क्या करना है, एम बराबर T minus L plus के आर. एम बताना है, टी कितना है टोटल अस्सी, माइनस एल प्लस आर अठारह और तेरह कितना हो जाएगा? आप कहेंगे सर ये हो जाएगा इकतीस। कितना होगा? इकतीस। जब इसको माइनस करूंगा तो कितना बचेगा? Forty nine. Option number A हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। उनतीस लड़कों की एक पंक्ति में अगर रोहित का स्थान बाईं तरफ से उन्नीसवां तथा करण का स्थान दाईं तरफ से उन्नीसवां हो जाता है तो बताओ पंक्ति में उन दोनों के बीच कितने लड़के हैं? आप कहेंगे सर कौन सा फॉर्मूला? मैंने कहा क्या इसमें से इन दोनों के जोड़ को घटाया जा सकता है? आप कहेंगे सर उनतीस में से इन दोनों को जोड़ कितना हो जाएगा? उन्नीस दूनी अड़तीस। उनतीस में से तो अड़तीस को नहीं घटाया जा सकता, तो अब कौन सा फॉर्मूला लगेगा? आपको खुद समझ जाना है। आप कहेंगे सर इसमें फॉर्मूला हम यूज करेंगे एम बराबर एम बराबर L plus R minus T plus के टू। ठीक है, यही तो यूज करेंगे ना, बिल्कुल ठीक है। एम बराबर एल प्लस आर कितना हो गया? उन्नीस दूनी अड़तीस minus T plus two, T कितना है उनतीस और दो इसमें जोड़ेंगे कितना इकतीस, इकतीस माइनस करूंगा अड़तीस में से कितना बच जाएगा सात। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है, काफी आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखते ही आपको बता देना है। चालीस विद्यार्थियों की कक्षा में दीप्ति का स्थान बाईं तरफ से छब्बीसवां तथा रानी का स्थान दाईं तरफ से छब्बीसवां हो जाता है, तो बताओ पंक्ति में उन दोनों के बीच कितने विद्यार्थी हैं। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। आपने क्या देखा, क्या मैं टोटल में से इन दोनों के जोड़ को घटा सकता हूं? आप कहेंगे सर नहीं घटा सकता, क्योंकि इन दोनों का जोड़ कितना हो जाएगा, छब्बीस दूनी बावन, चालीस में से बावन नहीं घटा सकता। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, कौन सा फॉर्मूला यूज करूंगा? आप कहेंगे सर आप फॉर्मूला लगा दो, एम बराबर एम बराबर एल प्लस आर माइनस के टी प्लस के टू, ये लगा दो। क्लियर है? एम बताना है, एल प्लस आर हो गया मेरा बावन minus T plus two, T कितना है टोटल कितना चालीस, और दो और जोड़ेंगे इसमें कितना हो जाएगा बयालीस। एम बराबर कितना आ जाएगा, बावन में से बयालीस माइनस करेंगे दस, कितना आ जाएगा बाबू, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो प्यारे बच्चों कोशिश करिए, मैंने पूरी आपको कि पूरा चैप्टर एक में करा पाऊँ, पर प्यारे बच्चों अब नहीं हो पाएगा क्योंकि अभी दो से तीन टाइप और रह गए हैं। ठीक है, तो मुझे ऑफलाइन में इतना ज़्यादा पढ़ाना होता है और यहाँ भी इतना बोलना पड़ता है कि सांस खींच जाती है। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं प्यारे बच्चों। नेक्स्ट वीडियो में मैं इस चैप्टर को बहुत अच्छे से कंप्लीट करा दूंगा। नेक्स्ट टाइप रह गया, वहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो कोशिश करूँगा और अच्छे से आपको समझा पाऊँगा। प्यारे बच्चों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जो भी आपकी क्वेरी है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर किया करो। जब आप कमेंट करेंगे तभी मुझको पता चलेगा आपकी क्या चीज़ छूट रही है या आप किस वजह से अच्छा स्कोर नहीं कर पा रहे हैं प्यारे बच्चों। ठीक है, अगर कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर पूछ लिया करो और डिस्क्रिप्शन में आपके एक नंबर दे रखा है, अगर कोई भी क्वेरी है तो वहाँ व्हाट्सअप भी आप कर सकते हैं। ठीक है, और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करके रखेंगे, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। क्लियर है, क्योंकि वहाँ पर जब जैसे ही भर्ती आएगी तो वहाँ पे पीडीएफ जीके की मिलनी शुरू हो जाएगी, जितनी भी पीडीएफ है सबकी। ठीक है, तो बाद में आप लेट मत हो जाना, इसलिए मैं कहता हूँ ज्वाइन करके रखना। अभी कुछ नहीं मिल रहा हो, केवल आपको वीडियो वहाँ पर मिलती रहती हैं। तो प्यारे बच्चों अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।